नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल marketmover पे सभी का स्वागत। अभी हम लोग बात करेंगे Maruti suzuki लिमिटेड के बारे में। Maruti suzuki का सेल्स का डेटा आ चुका है और एनएसई पे ये अपलोडेड हो चुका है और ये मुझे मिला तो मैंने ये सोचा कि ये अपने व्यूअर्स तक पहुंचा दूं। और इसमें सेल्स का डेटा जो आया वो काफ़ी ही ख़राब आया है सेल्स का डेटा। अभी हम लोग जाएंगे उस जगह पे सेल्स के डेटा पे और देखेंगे। उससे पहले हम लोग इसका कारोबार देखते हैं। तो कारोबार काफ़ी ख़राब रहा पिछला तीस तारीख को, मंगलवार के दिन इसमें ट्रेडिंग देखिए लगभग तीन परसेंट की गिरावट। और मैं ये ये भी दिखा रहा हूँ कि देखिए ये अपने लो के जाके, लो के पास में जाके अपना क्लोजिंग किया है। तो ये भी एक बहुत ही ख़राब बात है। हम, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये कल जब मार्केट खुलेगा, आज तो मार्केट बंद है महाराष्ट्र दिवस के वजह से, तो कल जब मार्केट खुलेगा बृहस्पति के दिन तो इसमें फिर से एक गिरावट देखने को मिल सकती है। और अगर ये पिछला दिन का लो को ब्रेक करता, मतलब जो इसका तीस तारीख का जो मार्केट, इसका जो लो है आप देख सकते हैं, इसका लो है छः सौ, छः हज़ार छः सौ तीस रुपये के आसपास। ये लो अगर तोड़ता है और, और थोड़ा देर ट्रेड कर लेता है दस से पंद्रह मिनट, तो ये डाउन साइड और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा हम लोगों को। तो इस पे हम लोग सेल्स को पहले देख लेते हैं, फिर इसका आकलन करेंगे कि हमें intraday पे ये प्रॉफिट दे सकता है या नहीं। तो चलिए चलते हैं सेल्स के डेटा पे और इसके रिजल्ट को भी थोड़ा सा देख लेते हैं। रिजल्ट भी काफ़ी ख़राब हुआ था जिसके वजह से ये इम्पैक्ट आया था और ये डाउनफॉल शुरू हुआ है। तो हम लोग चलते हैं मनी कंट्रोल के ऐप में, थोड़ा सा डिटेल्स जाएंगे रिजल्ट पे, फिर जाएंगे सेल्स पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये 25 अप्रैल को इसका रिजल्ट आया था। यहाँ ही से मैं दिखा दे रहा हूँ रिजल्ट, काफ़ी वीडियो लंबा नहीं करके थोड़ी सी डिटेल्स इस पे जाते हैं। देखिए Maruti suzuki Q four profit falls five percent, ठीक है। और ये सत्रह सौ छियानवे करोड़ का प्रॉफिट अनाउंस की थी और डिविडेंड अस्सी रुपये का ये शेयर डिविडेंड मतलब पर शेयर अस्सी रुपये का डिविडेंड भी पे करेगी, इसका भी अनाउंस किया था। तो यहाँ पे देखिए हुआ क्या था, कितने का प्रॉफिट हुआ था, नेट प्रॉफिट कितना था, डिक्लाइंस किया। क्यों? क्योंकि सत्रह सौ पंचानवे करोड़ का इस बार का इसका डेटा है और अगले बार इसने सत्रह अठारह सौ बिरासी करोड़ का प्रॉफिट का डेटा दिया था, ठीक है, लास्ट ईयर में। तो इसीलिए इसका रिजल्ट काफ़ी ख़राब देखने को मिला। क्यों नहीं देखने को मिलेगा, इसका सेल्स का डेटा आप देखिएगा तो खुद ही समझ में आ जाएगा कि इसमें प्रॉफिट होने का कोई चांस ही नहीं है। सारे चीज़ों में आप किसी भी व्हीकल्स को देख लीजिए मारुति का, सब में सेल्स डाउन है। और एक चीज़ मैं दिखाना चाहता हूँ, एक चीज़ क्या वो देख लीजिए कि देखिए यहाँ पे हम लोग बात करते हैं बहुत, लेकिन ये चीज़ देखिए यहाँ पे के आर चौकसी, ये बहुत ही बड़ा ब्रोकरिंग फॉर्म है, बाई रेटिंग दिया था कि अब 29 तारीख को, आप देख सकते हैं डेट भी बाई करने के लिए दिया था। और क्या था इसमें टारगेट 7984, मतलब 7984। अभी मैं एक चीज़ अपने व्यूअर्स से भी पूछना चाहता हूँ कि ये जो इन्होंने दिया इतना ब्रोकिंग फॉर्म ने, और ये अभी बाई जो दिया था, जो अगर किसी ने बाई किया होगा तो वो तो डेफिनेटली अभी लॉस पे बैठा होगा। तो इनसे कोई क्वेश्चन करे करे कोई जगह है इनसे क्वेश्चन करने का? नहीं है। लेकिन अगर यूट्यूब में अगर थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है तो वो उनके पीछे लग जाते हैं। अभी देखिए इनका आईसीआईसीआई डायरेक्ट का इसी जगह पे सेल कॉल दिया है, तो इन लोगों को अभी बताइए दोनों में से एक चीज़ तो किसी ने किसी ने लिया ही होगा, या तो बाई साइड होगा और कोई सेल साइड होगा। तो जो सेल साइड है उनको तो प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन बाई साइड वालों के लिए कितना दिक्कत है। तो चलिए यही तो दिखाना, अभी हम लोग सेल्स पे आंकड़े पे जाते हैं, उसके बाद बात करते हैं। तो देखिए जो भी डेटा लिया गया है वो एनएसई के वेबसाइट से लिया गया। देख लीजिए यहाँ पे N S C India dot com के पेज पे देखिए ये Maruti suzuki का प्रेस रिलीज हुआ है और उन्होंने जो डेटा दिया वो पीडीएफ फॉर्मेट पे अवेलेबल है। आप यहाँ से जाके खुद से भी डाउनलोड कर सकते हैं और मैं यहाँ डाउनलोड कर चुका हूँ। तो हम लोग इसके ये पे चलते हैं पीडीएफ पे, उसके बाद बात करते हैं। तो देखिए Maruti suzuki का ये पीडीएफ है डाउनलोड डाउनलोडेड हो चुका है। देखिए यहाँ पे फर्स्ट मई 2019 को ये डेटा आया हुआ है। सब्जेक्ट क्या था तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सब्जेक्ट में क्या है। Dear sir please find enclosed herewith copy of a press release being issued today. ठीक है, आज ही अभी आया है। Kindly take the same on the record. तो हम लोग डायरेक्ट डेटा पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे Maruti suzuki का पूरा फुल डेटा आया हुआ है, देख लीजिए। Maruti suzuki अप्रैल का सेल्स, ठीक है, अभी तक का press release. New Delhi Maruti Suzuki limited sold a total of इतना यूनिट्स इन अप्रैल 19। दिस इंक्लूड्स जो भी है one lakh thirty three thousand units domestic market और वगैरह जो भी सेल्स है एक्सपोर्ट। हम लोग बात करेंगे यहाँ पे डायरेक्टली, यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि क्या हुआ। तो जब हम लोग देख रहे हैं कि व्हीकल्स का जो सेल्स है वो पैसेंजर व्हीकल्स में देखिए ऑल्टो वैगनर, ऑल्टो ओल्ड और वैगनर 2, 2019 में कितना हुआ? बाईस हज़ार सात सौ छियासठ। वहीं 2018 अप्रैल को क्या था? सैंतीस हज़ार सात सौ चौरानवे। तो देखिए उनचालीस परसेंट का भारी भारी नुकसान देखने को मिल रहा 2018 और 2019 में। उसी तरह पैसेंजर व्हीकल्स में देखिए new WagonR, Swift, Celerio, Ignis, Baleno, Dzire और टावरस, इस पे क्या था न तेरह परसेंट का चेंज देखने को मिल रहा है। ठीक है, सेवेंटी टू थाउजेंड इन्होंने सेल किया, इससे पहले साल में इसने एट्टी थ्री थाउजेंड का सेल्स किया था। और उसके आगे भी आप देखिए सियाज, ये भी एक बाइक फोर व्हीलर कार है इनका, इसमें भी पैंतालीस परसेंट का गिरावट देखने को मिला है। ठीक है, और इसके आगे अगर हम लोग जाते हैं तो देख पा रहे हैं कि इनका जो जिप्सी है, अर्टिगा है, एस क्रॉस है, विट्रा, ब्रेजा है, इसमें भी देखिए इसमें थोड़ा सा इंक्रीमेंट देखने को मिला 5.9 परसेंट का, जो कि बहुत ही अच्छा डेटा नहीं माना जाएगा। ओमनी इको, इसमें 26 परसेंट का सेल्स का डेटा ख़राब देखने को मिल रहा है। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। ठीक है, देखिए यहाँ पे आप देख ही सकते हैं ओमनी इको में 26 परसेंट की गिरावट, उसके बाद डोमेस्टिक व्हीकल्स में 19 परसेंट की गिरावट, और टोटल अगर देखा जाए तो टोटल डोमेस्टिक सेल्स में देखिए सोलह एक लाख सोलह, एक लाख चौंसठ हज़ार के आसपास इस इनका प्रीवियस सेल था, और अभी इनका क्या सेल्स है एक लाख चौंतीस हज़ार, अट्ठारह परसेंट की गिरावट। एक्सपोर्ट सेल्स में भी एक्सपोर्ट सेल्स थोड़ी सी ठीक ठाक है, लेकिन अगर टोटल एक्सपोर्ट प्लस डोमेस्टिक अगर मिला दिया जाए तो देखिए सत्रह परसेंट की भारी गिरावट हम लोग को देखने मिल रही है, जो कि बहुत बड़ा चीज होता है सत्रह परसेंट टोटल यूनिट्स अगर देखा जाए तो टोटल डोमेस्टिक प्लस एक्सपोर्ट। तो ये एक डेटा था जो कि ऑटो सेल्स का ये आंकड़ा आया हुआ। Maruti suzuki दिग्गज कंपनी है ऑटो सेक्टर की, अगर इनका सेल्स का डेटा ऐसा है तो बाकी सब का डेटा ख़राब ही रहेगा। ठीक है, तो ऑटो सेल्स भी मार्केट को, मार्केट और निफ्टी को न, कल दोनों ही चीज़ इम्पैक्ट दिखाएगी, और Maruti suzuki में डेफिनेटली इस पर डाउनफॉल देखने को मिलेगा। तो intraday पे इसके लो पे सेल लगा के आप इसका देख सकते हैं, intraday में ही प्रॉफिट आपको अच्छा खासा मिल जाएगा। इससे पहले मैंने यस बैंक पे एक वीडियो बना के डाला था परसों मंगलवार को, और उसने 30 परसेंट का डाउनफॉल दिखाया। मैं इस वीडियो के लास्ट में वो वीडियो आएगा, आप देख लीजिएगा, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मैंने पहले ही कह दिए बोला था इस चीज़ के बारे में कि यस बैंक में काफ़ी डाउनफॉल देखने को मिलेगा। इसी तरह मैं फिर बोल रहा हूँ, Maruti suzuki में कल intraday में अच्छा खासा पैसा बना सकता है, लेकिन मेरे बोलने पे ही आप इस पर बाई या सेल ना करें। आप अपने ट्रेडिंग डेस्क पे लगाइए और अपने टेक्निकल रिव्यू को लेने के बाद, अपने एनालिसिस करने के बाद इस पे बनाई। इस पे न्यूज़ है, इसी वजह से इसमें हलचल देखने को मिलेगी, इसीलिए मैंने इस शेयर को intraday के लिए प्रीफर किया है। आप अपने हिसाब से ट्रेड लीजिए। और ये डेफिनेटली सेल्स तो बहुत ही ख़राब डेटा है, तो ये एक डेटा मैंने आपके आप तक अपने वीडियो के माध्यम से पहुंचाया। अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और अगर बढ़िया ना लगे तो डिसलाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर डालिए, क्योंकि मैं इसी तरह का news regarding the share market अपने चैनल पे लाता रहता हूँ। Thank you very much.